इस वीडियो में हम कवर करेंगे all the basic aspects of Adobe After Effects, इसके सारे tools, panels, buttons, options, ताकि आप जब भी इस software को खोलो तो आप कॉन्फिडेंटली इसमें अपनी वीडियो को इंपोर्ट करके उसे मैनिपुलेट कर पाओ। इस software की इस इंडस्ट्री में इतनी वैल्यू है कि अगर आप इसके सिर्फ basics भी जान लो तो आप इजिली इसके प्री मेड टेम्पलेट्स यूज करके अपने क्लाइंट्स के लिए काफ़ी प्रोफेशनल लुकिंग वीडियोस क्रिएट कर सकते हो। मुझे आज भी इवेंट और मार्केटिंग कंपनीज हायर करती हैं to literally open these After Effects templates and add their information. अब ये जॉब काफ़ी ईजी है, बट इसके लिए भी हमें इस software के basics पता होने चाहिए कि कैसे इसमें फुटेज इंपोर्ट करनी है, कॉम्पोजिशन में नेविगेट कैसे करना है, या फिर इसका टेक्स्ट कैसे चेंज करना है, एंड मच मोर। तो मेरा नाम है Manav और मैं पिछले सात साल से इस software को यूज़ करता आ रहा हूँ to create almost all kind of videos for multiple companies, brands and artist from all round the world. मेरे बारे में और जानने के लिए या मेरा काम देखने के लिए मेरी वेबसाइट विजिट कर सकते हो, link will be in the description. Now let's open After Effects. तो after effects खोलते ही सबसे पहले हमारे सामने आता है ये होम पैनल। यहाँ से हम सीधा अपने रीसेंट प्रोजेक्ट्स को ओपन कर सकते हैं, पर अभी हम क्रिएट करेंगे एक न्यू प्रोजेक्ट। अभी कुछ भी करने से पहले सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ फाइल्स पे, save as and will save this project. क्योंकि हम इसमें फाइल सेव किए बिना भी काम चालू कर सकते हैं और अगर हमारा software बीच में अनएक्सपेक्टेडली क्रैश हो जाता है तो सारा काम हमें वापस से करना पड़ेगा। इसके अलावा हम इंश्योर भी कर सकते हैं कि हम इसमें जो भी काम कर रहे हो वो ऑटोमेटिकली सेव भी होता रहे। और यहाँ हम इसको कस्टम सेट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ करा हुआ है कि हर पाँच मिनट बाद ऑटो सेव फाइल क्रिएट होगी right next to the location where we have just save this project, और मैक्सिमम टेन फाइल्स रहेंगी और उसके बाद वो टेन फाइल्स अपडेटेड फाइल से रिप्लेस होती रहेंगी। So you can also use similar settings. तो हमारा software डिफॉल्ट से कुछ ऐसा दिखेगा। अब अगर आपके software का layout इससे अलग है तो आप विंडोज़ में जाकर वर्क स्पेस के कॉलम में से ऑल पैनल वर्क स्पेस चूज़ कर सकते हो। अब हमारे लेफ्ट में है अपना प्रोजेक्ट पैनल। यहाँ हम अपनी फुटेज इंपोर्ट करेंगे। हम इसमें सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप से किसी भी तरह की फ़ोटो या वीडियो को ऐड कर सकते हैं। अब अपने प्रोजेक्ट को शुरुआत से ही ऑर्गेनाइज रखने के लिए यहाँ पे हम एक फोल्डर क्रिएट करेंगे और इन सबको मैं इस फोल्डर के अंदर डाल दूंगा। अब हम इस छोटे से आइकन पे क्लिक करेंगे to create a new composition. यहाँ आप अपने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस प्रोजेक्ट के रेजोल्यूशन, फ्रेम रेट और इसकी ड्यूरेशन को सेट करेंगे। बट अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है तो आप ये सेम डिटेल्स डाल सकते हो। And to stay organised again we'll rename this comp. अब ऑब्वियसली हम इन सेटिंग्स को कभी भी चेंज कर सकते हैं। Now let's click okay. यहाँ हम अपनी कॉम्पोजिशन विंडो देख सकते हैं और ये कॉम्पोजिशन हमारे प्रोजेक्ट पैनल में भी ऐड हो गई है। हम इसको भी फोल्डर में डाल सकते हैं by doing drag and drop this time. I will rename this folder, but अभी हमने इस कॉम्पोजिशन में कुछ भी ऐड नहीं किया। Let's drag and drop our footage. और यहाँ हम नीचे देख सकते हैं कि हमारी फुटेज एक लेयर की तरह इस कॉम्पोजिशन में ऐड हो गई है। यहाँ हम और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। Let's add our Starbucks logo. अभी ये लोगो थोड़ा बड़ा है, लेट्स रीसाइज इट। इसकी शेप के कॉर्नर्स के किसी भी एक पॉइंट को पकड़ के शिफ्ट दबाएंगे और छोटा करने के लिए इसको ड्रैग करेंगे इसके सेंटर की तरफ। अब अगर मैं शिफ्ट की ना दबाऊं तो ये अनप्रोपोर्शनेटली छोटा या बड़ा होगा। हम इसको पकड़ के इसकी पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं। I just keep it here. अब यहाँ हमारी टाइमलाइन में एक फुटेज और उसके ऊपर हमारा लोगो ऐड हो गया। अब अगर मैं यहाँ इसका ऑर्डर चेंज कर दूँ तो अब हमारा लोगो इस फुटेज के नीचे चला गया, इसलिए हमें कॉम्पोजिशन विंडो में भी नहीं दिख रहा है। अब अगर मैं यहाँ से इस फुटेज को थोड़ा सा साइड करूँ तो ये रहा हमारा logo. I hit control Z to undo. तो ये है हमारी टेन सेकेंड्स की टाइमलाइन।
हम इसको स्पेस बार दबा के प्रीव्यू कर सकते हैं। अभी यहाँ स्मूथ प्रीव्यू हो रहा है बिकॉज हमारी कॉम्पोजिशन में सिर्फ दो ही एलिमेंट्स हैं। बट अगर मैं आपको अपना दूसरा प्रोजेक्ट दिखाऊं जहाँ पे बहुत सारी लेयर्स हैं, to go there will click on home button. यहाँ से हमारा सबसे पहला पैनल अपीयर हो जाएगा जहाँ से हम अपने किसी भी रीसेंट प्रोजेक्ट में जा सकते हैं। So I choose this फर्जी नोट बर्निंग प्रोजेक्ट और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारी लेयर्स हैं और इन लेयर्स के अंदर काफ़ी सारे इफेक्ट्स। तो अगर मैं यहाँ पे अपना स्पेस बार प्रेस करूँ और अपना प्रीव्यू ऑन करूँ तो ये प्रीव्यू काफ़ी अटक अटक के चल रहा है। इट्स वेरी स्लो क्योंकि राइट नाउ हमारा सॉफ्टवेयर इन सारी लेयर्स को एक साथ रीड करने की कोशिश कर रहा है। अब इसको स्मूथ करने के लिए हम यहाँ से अपने प्रीव्यू की क्वालिटी को कम कर सकते हैं। If I just make it third of its quality तो अब हमारा प्रीव्यू पहले से काफ़ी स्मूथ चलेगा। The best settings is to leave it on auto. इससे हम अपने प्रीव्यू की स्पीड after effects पे छोड़ देते हैं। Now let's come back to our project. सबसे पहले हम एक्सप्लोर करेंगे इन टूल्स को। We already know what home button does now. तो नेक्स्ट है सिलेक्शन टूल। इससे हम अपने कॉम्पोजिशन पैनल में किसी भी लेयर को सिलेक्ट कर सकते हैं और सिलेक्ट करने के बाद हम उस लेयर को मूव कर सकते हैं या फिर उसका साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ मैं कंट्रोल जेड दबा के अंडू कर रहा हूँ। इसके बाद आता है हैंड टूल। इससे हम अपनी कॉम्पोजिशन विंडो को मूव करते हैं। फिर है जूम टूल। इससे हम अपनी कॉम्पोजिशन विंडो में किसी भी एरिया को जूम इन कर सकते हैं by just selecting that part. इसी टूल में जूम आउट करने के लिए हम ऑल्ट प्रेस करेंगे और हम देख सकते हैं कि हमारा मैग्नीफाइंग ग्लास ऑल्ट प्रेस करते ही प्लस से माइनस हो जा रहा है। And now we just have to click. अब इसको वापस से नॉर्मल करने के लिए हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे fit to hundred percent. Now what if I say there is a better way to use these tools. अगर मैं अपने कर्सर को प्रीव्यू स्क्रीन पर रखूँ और यहाँ मैं स्पेस बार को प्रेस करूँ, we can see our icon is changing to hand और मैं यहाँ से सिंपल क्लिक से इस विंडो को इधर उधर कर पा रहा हूँ। और जूम इन और जूम आउट करने के लिए मैं अपने माउस के स्क्रॉल व्हील को यूज़ करूंगा। Now these are some shortcut that I use in my workflow instead of going there and choosing these tools. Next यहाँ पे जो डिसेबल हो रखे हैं वो हैं कैमरा टूल्स। इनको एनेबल करने के लिए हम एक नई कॉम्प बनाएंगे। यहाँ पे हम ऐड करेंगे अपना logo and will make it three D by just checking on this. और यहाँ मैं ऐड करूँगा एक camera. I'll quickly change the view from here, from active camera to custom view. Now we are in our 3D environment. This is our camera and this is our layer. सबसे पहला टूल है ऑर्बिट टूल। इससे हम अपने थ्री डी एनवायरनमेंट में फ्रीली मूव कर पाते हैं। उसके बाद है पैन टूल। इस टूल से हम अपने थ्री डी एनवायरनमेंट में सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस में ही मूव कर सकते हैं। And the last one is zoom tool, and this one is pretty self explanatory. तो ये तीन टूल बेसिकली हमारे थ्री डी एनवायरनमेंट में नेविगेट करने के काम आते हैं। नेक्स्ट इज रोटेशन टूल। इस टूल से हम अपनी प्रीव्यू स्क्रीन पे किसी भी लेयर को सिलेक्ट करके उसको रोटेट कर सकते हैं।
अब यहाँ रोटेट करो या फिर इसके अंदर ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टीज़ में जाकर रोटेट करो, दोनों सेम बात है। अगर मैं इसकी वैल्यू यहाँ से ज़ीरो कर दूँ तो यहाँ पे रोटेशन वापस से डिफ़ॉल्ट पे आ गया। I can do the same with our footage. अब अपने नेक्स्ट टूल पर चलते हैं, एंकर पॉइंट टूल। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टूल है, इससे हम अपनी लेयर के एंकर पॉइंट की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। बट इससे होता क्या है, जैसे अभी ये लोगो का एंकर पॉइंट सेंटर में है और अगर मैं इसको यहाँ से रोटेट करूँ तो ये एकदम मिडल से रोटेट होगा। But let's change its anchor point to the bottom. अब मैं अगर इसे रोटेट करूँ तो आप देख सकते हैं मिडल से रोटेट नहीं हो रहा, ये इस एंकर पॉइंट को सेंटर मार के अपनी रोटेशन चालू कर रहा है। Let's undo this. Next है शेप टूल। अगर हम इस टूल को क्लिक करके रखें तो यहाँ हमारे पास और शेप्स के ऑप्शंस खुलते हैं। I choose this one. तो अगर मैं यहाँ पे अपनी फुटेज लेयर चूज़ करूँ और इसको स्क्रीन पर यूज़ करूँ तो ये इस लेयर में मास्क क्रिएट करेगा। बट अगर मैं बिना कोई लेयर चूज़ करे इसको स्क्रीन पर यूज़ करूँ तो यहाँ पे शेप क्रिएट करेगा। I am pressing shift to make a even circle. We can also choose other shapes और ये सारी शेप्स सिमिलर तरीके से काम करेंगी। यहाँ मैं इनका कलर चेंज कर सकता हूँ, इनकी स्ट्रोक बढ़ा सकता हूँ, and we can create a lot of things from these shape layers. I just delete them. Let's look at our next tool, pen tool. ये भी शेप लेयर की तरह ही काम करता है। तो अगर हमने कोई लेयर सिलेक्ट कर रखी है तो यहाँ ये मास्क क्रिएट करेगा, और अगर हमने कोई भी लेयर सिलेक्ट नहीं कर रखी है तो ये यहाँ पे शेप क्रिएट करेगा। अब अगर मैं इस टूल पर भी क्लिक और होल्ड करके रखूँ तो यहाँ पेन टूल में और ऑप्शंस आते हैं जो हमारे शेप या मास्क के पाथ को मैनिपुलेट करने के काम आते हैं। Let's undo this. Next is our text tool. इसमें हमारे पास दो ऑप्शंस आते हैं, हॉरिजॉन्टल टाइप टूल और vertical type tool. Vertical type tool से हमें कुछ ऐसा रिजल्ट मिलता है। ऑनेस्टली मैंने इसे आज तक यूज़ नहीं करा है। I always go for horizontal one. और यहाँ हम देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट टाइमलाइन में भी ऐड हो गया है in the form of layers. I delete this और यहाँ इसको एडिट करके स्टारबक्स की टैगलाइन ऐड करते हैं। To change its colour will go to the characters panel और हम यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं। हम इसके कलर को सैम्पल भी कर सकते हैं, but I will just choose white. Let's change the colour of this coffee text. I will sample this colour और मैं यहाँ से इसकी ब्राइटनेस बढ़ा दूंगा। लास्ट में हम इसको यहाँ से थोड़ा सा बोल्ड करेंगे और मैं पैराग्राफ में आके देख सकता हूँ ये सेंटर अलाइंड है। अब अगर आपको ये करेक्टर्स और पैराग्राफ के पैनल नहीं दिख रहे हैं तो आप विंडोज़ में जाकर इसे सिलेक्ट कर सकते हो और यहाँ राइट साइड में ये कहीं अपीयर हो जाएंगे। अब इसके आगे के टूल समझने से पहले I will double click on one of our layer. यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारी ये लेयर अपने एक अलग लेयर पैनल में ओपन हुई है। यहाँ हमारी कॉम्पोजिशन है और अगर मैं इस लेयर को अपने प्रोजेक्ट पैनल में से डबल क्लिक करूँ तो ये लेयर अब फुटेज पैनल में ओपन हुई है। तो यहाँ मैं अपनी फुटेज को प्रीव्यू कर सकता हूँ और अपनी टाइमलाइन में ऐड करने से पहले इसका इन पॉइंट सेलेक्ट कर सकता हूँ। I choose this in point और इसका आउट पॉइंट होगा ये। Now let's import this footage into our timeline. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारी फुटेज ट्रिम्ड हो रखी है according to what we just did. ये सेम चीज़ हम अपनी लेयर पैनल में भी कर सकते हैं। If will just add an in point here We can see हमारी फुटेज यहाँ पे ट्रिम हो गई है। पर layer panel is not just for adding in and out points. Let's close this panels. अब अगर हम यहाँ पे ब्रश टूल सिलेक्ट करें और यहाँ पे हम पेंट करने की कोशिश करें तो we get a warning. Use the paint, roto brush and refine edge tool in a layer panel. With these tools double click on a layer to open it in a layer panel. तो यहाँ ये बेसिकली कह रहा है कि हम ये टूल्स लेयर पैनल के अंदर जाकर ही यूज़ कर सकते हैं। So will double click on our footage and then with brush tool selected हम यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। और यहाँ हमने जो पेंट टूल से पेंट किया है वो हमारी कॉम्पोजिशन पैनल में अपडेट हो जाएगा। तो ये चार टूल हमारी लेयर पैनल में ही चलते हैं। Let's select the next tool which is clone tool. इससे हम पिक्सल्स को क्लोन करते हैं। और तीसरा है इरेज टूल। इसका साइज़ बढ़ाने के लिए मैं ब्रशेस पैनल में जाऊंगा और इसका डायमीटर बढ़ाऊंगा। और हमारा फोर्थ टूल है रोटो ब्रश टूल, और ये इन चारों में से सबसे ज़्यादा यूज़ होगा। इसे हम अपने वीडियो के किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट को उसके बैकग्राउंड से उसे अलग करते हैं। I can simply select this cup here like this, और यहाँ पे इसका बैकग्राउंड रिमूव हो गया। ये सारी चीज़ें हमारी कॉम्पोजिशन में अपडेट हो जाएंगी और इनको हटाने के लिए we just have to remove these effects from them. Last है पपेट टूल। इस टूल से हम किसी भी लेयर को मैश में कन्वर्ट करके उसके पिक्सल को मैनिपुलेट कर सकते हैं। मैं इस टूल को टू डी कैरेक्टर्स को एनिमेट करने के लिए यूज़ करता हूँ। Now to remove this point I just have to delete this. Now let's explore these panel on our right side. तो यहाँ हमारे सारे पैनल कोलैप्स हो रखे हैं। Let's open them one by one. सबसे पहला है इन्फो पैनल। ये पैनल हमारी कॉम्पोजिशन के पोजीशन कोऑर्डिनेट्स बताता है और उनकी आर जी बी वैल्यूज। मैंने इस पैनल को शायद ही कभी यूज़ किया हो। नेक्स्ट इज ऑडियो. इसमें हम लेयर को सिलेक्ट करके उसके ऑडियो लेवल्स यानी उसकी वॉल्यूम को बढ़ा या कम कर सकते हैं। फिर है effects and presets. This is the most important panels of all of these panels. यहाँ से हम after effects के सारे इफेक्ट्स को एक्सेस कर पाते हैं और अपनी लेयर्स में ऐड कर पाते हैं। यहाँ पे कुछ animation प्रीसेट्स भी हैं। So let's add some in our text. I will add an animate in animation. Let's choose this fade up in words. मैं इसको सिंपली अपने टेक्स्ट में ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा यहाँ से, और हम देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास टेक्स्ट एनिमेट होता हुआ आ गया। We can also add some shadow in our logo. हम यहाँ पे सर्च करेंगे ड्रॉप शैडो और यहाँ पे under perspective column there is drop shadow. इसको हम अपने लोगो में ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और this changes value a bit. We can also copy paste this effect on our text layer. यहाँ पे मैं अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल सी करूँगा और अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करके कंट्रोल we. अब इस पैनल के अंदर काफ़ी सारे इफेक्ट्स हैं। Now to get a better understanding of this software, I would highly recommend कि आप हर एक इफेक्ट को चेक करो by just dragging and dropping onto your layers, और आपको इससे काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। अब next is libraries. I have never use this panel, but अगर आप यूज़ करते हो then do let me know in comments if I am missing something. उसके बाद आता है अलाइनमेंट टूल। इससे हम अपनी लेयर्स को एक दूसरे से अलाइन करते हैं। अभी यहाँ पे कॉम्पोजिशन सिलेक्टेड है तो मैं इस टेक्स्ट को अपनी कॉम्पोजिशन से अलाइन कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे सेंटर लाइन चूज करूँ तो हम देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट हमारी कॉम्पोजिशन के एकदम बीच में आ गया। बट मुझे अभी अपने टेक्स्ट को अपने लोगो से अलाइन करना है, तो I bring back my text here और मैं अपना यहाँ पे लोगो भी सिलेक्ट करूंगा बाय प्रेसिंग शिफ्ट, और यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारा कॉम्पोजिशन चेंज हो गया है सिलेक्शन से। अब अगर मैं इसको चूज करूँ तो यहाँ हमारा लोगो और टेक्स्ट एक दूसरे से अलाइन हो गया। Now next is our tracker panel. ये पैनल थोड़े एडवांस लेवल पे काम आता है और इस पैनल पे लिटरली एक अलग से वीडियो बनाया जा सकता है, तो मैं इसको डीपली किसी और वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, बट बेसिकली ये हमारी फुटेज का मोशन ट्रैक करने के काम आता है। फिर है कंटेंट अवेयर फिल। अगर आपने फोटोशॉप का कंटेंट अवेयर फिल यूज़ किया है तो ये भी सिमिलर तरीके से ही काम करता है। तो ये हमारी फुटेज में से किसी भी एलिमेंट को स्मार्टली रिमूव कर देता है। Next is paint and brushes, जिसको हम ऑलरेडी एक्सप्लोर कर चुके हैं। उसके बाद आता है मोशन स्केच। इस पैनल से हम अपने कर्सर की हेल्प से किसी भी लेयर में मोशन क्रिएट करते हैं। Let me show you how it works. अगर मैं यहाँ पर अपने सिर्फ लोगो को सिलेक्ट करूँ और मोशन स्केच में आकर स्टार्ट कैप्चर पे क्लिक करूँ तो अब मैं इस लोगो की पोजीशन को एनिमेट कर सकता हूँ by just moving it around in my composition. अब जैसे ही मैं इसको छोड़ूंगा, हम यहाँ देख सकते हैं इस लेयर की पोजीशन प्रॉपर्टी में keyframes ऑटोमेटिकली ऐड हो गए हैं। Let's preview this. तो हमारा मोशन स्केच पैनल कुछ इस तरह से काम करता है। अब हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारे ऑलमोस्ट हर फ्रेम पर की फ्रेम ऐड हो गया, जिससे हमारी animation थोड़ी जैंकी सी भी लग रही है। अब इसको स्मूथ करने के लिए हम अपने अगले पैनल पर आएंगे, स्मूदर। टू यूज़ दिस मैं अपने यहाँ पे सारे keyframes को सिलेक्ट करूँगा by just clicking on this position property here, और यहाँ हम स्पेशल पाथ ही सिलेक्टेड रखेंगे और इस टॉलरेंस को कर देंगे अराउंड 15। तो यहाँ जितना बड़ा नंबर रहता है उतने ज़्यादा की फ्रेम स्मूथ होते हैं। For this animation 15 is good enough. Let's hit apply. अब हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारे keyframes काफ़ी कम हो गए हैं। Let's preview it and it's now smoother as well. Next is wiggler. इससे हम अपनी लेयर में विगल मोशन ऐड करते हैं, तो इससे हम अपने स्टिल शॉट में मूवमेंट ऐड कर सकते हैं। मैं इसको फटाफट से रीसेट कर देता हूँ। Let's select our footage. मैं इस फुटेज को सोलो कर दूंगा by just clicking over here. अब इसकी पोजीशन प्रॉपर्टी में जाएंगे और इसको in and out key frame देंगे। अब इन keyframes को देने का मतलब है कि इन keyframes के अंदर ही हमारे हमारे विगल करने वाले पोजीशन keyframes ऐड होंगे। अब हम यहाँ पे अपनी पोजीशन प्रॉपर्टी सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करते ही हमारे विगलर पैनल में ऑप्शंस एनेबल हो जाएंगे। यहाँ चूज करेंगे special path. We can keep these settings on default और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को मैं कर दूंगा 1 और मैग्नीट्यूड को कर दूंगा मैं 20 पे। Now let's hit apply. यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे in and out keyframes के बीच में कुछ keyframes ऐड हो गए हैं। Now let's preview it. अब इसके एजेस छुपाने के लिए हम यहाँ से थोड़ा सा स्केल अप करेंगे। I make it 105। अब हमारा स्टिल शॉट कन्वर्ट हो गया है एक हैंड हेल्ड शॉट में। लास्ट है मास्क इंटरपोलेशन पैनल। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स और एडवांस है। बेसिकली ये मास्क को स्मूथ करने के काम आता है। मैंने इसे ऑनेस्टली कभी यूज़ नहीं किया और ना ही किसी को करते हुए देखा। मैं इस फुटेज का सोलो रिमूव करके इसको रीसेट कर दूंगा। I will also delete this key frames by just clicking on this stopwatch icon again. And now let's add some simple animation in this logo. हम इस लोगो को नीचे से ऊपर फेड इन होता हुआ एनिमेट करेंगे। तो let's click here on this arrow. Now will go inside the transform And these are the basic properties जो आपको After Effects की हर लेयर में मिलेंगी। And they are literally like a backbone of all the animation that we do inside this software. मैंने इन प्रॉपर्टीज को लिटरली अपने हर एक प्रोजेक्ट में यूज़ किया होगा। Now to animate its position, हम इस लेयर की पोजीशन प्रॉपर्टी के नंबर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। Right now we are on our first frame और हमें ये लोगो नीचे से ऊपर आता हुआ चाहिए, तो हम यहाँ वाई वैल्यू को बढ़ाएंगे और ये हम अपने कॉम्पोजिशन पैनल में भी कर सकते हैं। We can move this logo freely here और अगर हमें इसे एक ही एक्सेस में मूव करना है तो विल होल्ड शिफ्ट। अब इसको एनिमेट करने के लिए हम यूज़ करेंगे keyframes. Will click on this stopwatch icon here और यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारा एक डायमंड शेप का की फ्रेम यहाँ ऐड हो गया, बट अभी ये मूव नहीं कर रहा है। तो हम, हम दूसरे सेकंड पर जाएंगे और हम इस लोगो को ऊपर शिफ्ट कर देंगे और यहाँ ऑटोमेटिकली एक नया की फ्रेम ऐड हो गया। तो हम यहाँ बेसिकली After Effects को बता रहे हैं कि हमारी पहली पोजीशन ये है और सेकंड ये। तो यहाँ After Effects इनके बीच की वैल्यू को फिगर आउट करेगा और हमारी लेयर को एनिमेट कर देगा। It's simple but it is animation. अब अगर हमें इस मूवमेंट को तेज़ करना है तो हम इसके बीच का टाइम कम कर देंगे by sliding this key frame inside. तो यहाँ ये सेम डिस्टेंस कवर करेगा कम टाइम में, और स्लो करने के लिए इसके बीच के टाइम को बढ़ाएंगे by sliding this key frame out. Let's make it 1 second long. अब यहाँ ये लोगो काफ़ी अनरियलिस्टिक मोशन में एनिमेट हो रहा है। रियलिटी में हमें हर चीज़ को एक्सेलरेट होते या आराम से रुकते हुए देखने की आदत है, तो वैसा मोशन देने के लिए हम इस की फ्रेम को ईजी ईज कर देंगे by selecting and right clicking on them, key frame assistant, and will choose easy ease. इससे हमारे की फ्रेम्स की शेप एक आर ग्लास की तरह हो जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि हमारे की फ्रेम्स में ईजी ईज ऐड हो गया। Now if we preview this animation, हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारा मोशन पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया। कंपेयर करने के लिए आप यहाँ देख सकते हो, ये लेयर बिना ईजी ईज के एनिमेट हो रही है और ये वाली ईजी ईज के साथ, और इन दोनों का ये animation टाइम 2 सेकंड ही है। पर यहाँ ऑब्वियसली ईजी ईज वाली काफ़ी बेटर और नेचुरल फीलिंग दे रही है। अब हम इसे फेड इन animation देने के लिए इसकी ओपेसिटी को भी एनिमेट करेंगे। तो वापस से हम अपने पहले फ्रेम पर जाएंगे और इसकी ओपेसिटी को कर देंगे 100 से 0 पे और इसमें ऐड करेंगे एक की फ्रेम। अब हम वापस से अपने पहले सेकंड पर जाएंगे और यहाँ पे इसको 100% कर देंगे और यहाँ भी After Effects इसके बीच की वैल्यू को समझ के इसमें animation ऐड कर देगा। इन keyframes को भी हम ईजी ईज करेंगे by using a shortcut key this time, which is F9 on your keyboard. Preview करने के लिए मैं स्पेस बार दबाऊंगा। It's looking good. Now to make it better, हम इस ईजी ईज मोशन को फर्दर स्टाइलाइज करेंगे by changing the amount of ease in each key frame. ये करने के लिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे और इस पैराग्राफ बटन पर क्लिक करेंगे, जो हमारी keyframes की वैल्यू को इस एडिटेबल ग्राफ पर शो करेगा। इस ग्राफ को हम स्क्रॉल करके जूम इन कर सकते हैं। अब अगर आपके पोजीशन का ग्राफ ऐसा नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पे एक बार मेक श्योर कर सकते हैं कि आप स्पीड ग्राफ पे ही हैं। अब इस स्पीड ग्राफ में हम अपने ईजी ईज का कर्व चेंज कर सकते हैं। अभी हमारी शुरुआत और एंड में स्पीड कम होती है और बीच में सबसे ज़्यादा। विल सिलेक्ट दिस और यहाँ से हम इसको ड्रैग कर सकते हैं और इसको और शुरुआत में ले जाने के लिए हम इसको भी यहाँ से लेफ्ट की तरफ ड्रैग कर देंगे। Now let's preview this animation.
यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारी शुरुआत में इस लोगो में कितनी ज़्यादा स्पीड है और लास्ट में कितनी कम। We can add same motion in our opacity. Now let's preview it. Now it's looking really good. तो यहाँ हमारा टेक्स्ट और लोगो दोनों एनिमेट हो गए हैं। अब हम इस ग्राफ को वापस से क्लिक करेंगे to go in our timeline mode. अब हमें अगर इस animation को किसी और बैकग्राउंड पर यूज़ करना हो तो वो करने के लिए हम इस animation को प्री कॉम करेंगे। हम इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ राइट क्लिक करके विल चूज़ प्री कंपोज। इसको नाम देंगे logo and text. Will choose the default settings here and will click okay. यहाँ हमने इन दोनों लेयर्स को एक तरह से ग्रुप कर दिया। अगर हम इसके अंदर जाएं तो यहाँ सिर्फ हमारा लोगो और टेक्स्ट एनिमेट होता हुआ दिखेगा। अब ये ग्रुप हम किसी भी कॉम्पोजिशन में ऐड कर सकते हैं। Let's create a new comp using this footage. और इसको क्रिएट करने के लिए हम एक नया तरीका यूज़ करेंगे। Will just drag and drop this footage on our this composition icon. और यहाँ हमारी एक नई कॉम्पोजिशन क्रिएट हो गई है which has all the properties similar to this footage. But to change the settings we can go here, composition settings. यहाँ हम अपने फ्रेम रेट को वापस से 25 कर देंगे एंड विल क्लिक ओके। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना लोगो एंड टेक्स्ट animation और यहाँ हमारा animation दूसरे बैकग्राउंड पे ऐड हो गया। We can center this composition by changing its position value. और मैं इसका यहाँ से साइज़ भी कम कर दूंगा। इसको रिपोजिशन करेंगे। अब मैं इस कॉम्पोजिशन के अंदर जाके इसका टेक्स्ट भी चेंज कर देता हूँ और हमारी ये लेयर यहाँ पे अपडेट हो जाएगी। अब क्योंकि ये कॉमन कॉम्पोजिशन हमारे इंट्रो में भी एडिट थी तो ये टेक्स्ट यहाँ पे भी अपडेट हो जाएगा, क्योंकि हमारे लोगो और टेक्स्ट वाली कॉम्पोजिशन एक कॉमन लेयर है जो इन दोनों में यूज़ करी जा रही है। Now will export this video. Export करने के लिए हमें जिस भी वीडियो को सिलेक्ट करना है उसको हम ओपन करेंगे अपने टाइमलाइन पैनल में और in and out point set करेंगे और यहाँ कॉम्पोजिशन के ऑप्शंस में जाकर will click on add to render queue और यहाँ हमारी टाइमलाइन पैनल के साथ रेंडर क्यू पैनल ऐड हो जाएगा। यहाँ हम अपनी कॉम्प का नाम देख सकते हैं जो हम रेंडर करने जा रहे हैं। इसके नीचे render settings already best settings हो रखी है तो इसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। उसके नीचे आएंगे आउटपुट मॉड्यूल जो भी हाई क्वालिटी दिखा रहा है। यहाँ से हम इसको क्विक टाइम से कर देंगे एच टू सिक्स फोर। ये फॉर्मेट after effects के 2023 वाले वर्जन में ही है, सो मेक श्योर ये software is up to date. और यहाँ आउटपुट टू में हम अपनी लोकेशन सेट करेंगे जहाँ हम इस वीडियो को सेव करना चाहते हैं। And that's it. Will click on render और यहाँ हमारी वीडियो रेंडर होना चालू हो गई है। We'll go in the folder and now we can share this video file on any platform. That is it for today guys. I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक। और आप नेक्स्ट क्या देखना चाहोगे इस चैनल पर आप मुझे वो कमेंट करके भी बता सकते हो। And I will see you in the next one.